आज की डेट में अगर हम बात करें तो भारत में इंडिविजुअल्स यानी कि जो भारत की जनता है वो कंपनीज से ज़्यादा tax पे कर रही है। अगर हम हाल ही में जारी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात करें तो गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू रिसिप्ट का स्ट्रक्चर है उसमें जो गवर्नमेंट के पास tax collection जनरेट हुआ है वो अगर हम इस फाइनेंशियल ईयर 23-24 की बात करें तो ये गवर्नमेंट को एक करोड़ पंद्रह लाख छः हज़ार करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट हुआ है, जो कि इंडिविजुअल से tax collection से जनरेट हुआ है। वहीं अगर हम कॉर्पोरेट tax की बात करें यानी कि कंपनी से जो गवर्नमेंट को tax collection जनरेट हुआ है वो एक करोड़ बयालीस हज़ार आठ सौ तीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट हुआ है कॉर्पोरेट tax के थ्रू गवर्नमेंट को। इसको अगर हम कंपैरिजन करें 19-20 के, आज से 5 साल पहले फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो उस टाइम पे जो गवर्नमेंट को इंडिविजुअल से tax कलेक्ट हुआ था वो चार लाख बानवे हज़ार छः सौ चौवन करोड़ रुपए का कलेक्ट हुआ था। वहीं अगर हम कॉर्पोरेट tax की बात करें तो कॉर्पोरेट tax में जो कलेक्शन आया था वो पाँच लाख छप्पन हज़ार आठ सौ छियान छिहत्तर करोड़ रुपए का रहा था। तो ये हम डिफ्रेंशिएट समझ सकते हैं कि जहां 19-20 के फाइनेंशियल ईयर में गवर्नमेंट के पास जो tax से रेवेन्यू जनरेट हुई थी वो कॉर्पोरेट tax collection ज़्यादा था, और वहीं अब ये स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है। और ये जब स्ट्रक्चर चेंज हुआ है तो इसको हम देख सकते हैं कि गवर्नमेंट को, आ, फाइनेंशियल ईयर 23-24 में इंडिविजुअल से tax collection ज़्यादा जनरेट हुआ है। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन जो हमने आपके साथ शेयर की। ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहिए Business News Bharat के साथ। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए, कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिए।